बीजेपी भले ही ऊपर से सब कुछ अच्छा होने का दावा करती रहती है, लेकिन सच तो ये है कि अंदर खाने में घमासान मचा हुआ है, जो समय समय पर झलक उठता है। जिन राज्यों में बीजेपी की सत्ता है वहां भी और जहां नहीं है वहां भी बीजेपी के कार्यकर्ताओं में मनमुटाव की खबरें लगातार आ रही हैं। ऐसा ही कुछ हुआ है पश्चिम बंगाल में, जहां बीजेपी के एक दिग्गज ने दूसरे के खिलाफ आपत्तिजनक ट्वीट किया है, जिससे विवाद मच गया है। आखिर क्या है मामला, देखिए खास रिपोर्ट। देश में धीरे धीरे विपक्ष एकजुट हो रहा है, जिससे बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती हुई दिख रही हैं। विपक्ष की बढ़ती ताकत से बीजेपी की नींदें उड़ी हुई हैं, लेकिन बीजेपी सिर्फ विपक्ष के निशाने पर ही नहीं है, बल्कि बीजेपी अपनों के निशाने पर भी है, जिससे बीजेपी को ज्यादा नुकसान होने की आशंका है। ऐसा इसलिए क्योंकि बीजेपी के अंदर ही घमासान मचा हुआ है, जिससे पार्टी दिन ब दिन कमजोर हो रही है। अब हाल में पश्चिम बंगाल बीजेपी के अंदर कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद एक नया बवाल खड़ा हो गया है। दरअसल त्रिपुरा के पूर्व राज्यपाल tathagata roy के एक आपत्तिजनक ट्वीट ने नया विवाद खड़ा कर दिया है। उन्होंने अपने TWITTER अकाउंट पर भाजपा नेता और पश्चिम बंगाल भाजपा प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय की तस्वीर का एक कोलाज शेयर किया है। इस कोलाज में विजयवर्गीय की तस्वीर को वोडाफोन के विज्ञापन में दिखने वाले कुत्ते के साथ साझा किया है। तस्वीर के कैप्शन में लिखा है, Vodafone in West Bengal again. अब tathagata roy के इस आपत्तिजनक ट्वीट ने पार्टी के खिलाफ और खासकर कैलाश विजयवर्गीय के खिलाफ उनकी नाराजगी को एक बार फिर उजागर कर दिया है। आपको बता दें कि tathagata roy की अपनी पार्टी के खिलाफ नाराजगी पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव की तैयारियों के दौरान ही शुरू हो गई थी, क्योंकि पश्चिम बंगाल चुनाव के दौरान जब बीजेपी टीएमसी नेताओं को बीजेपी में शामिल कर रही थी, तब tathagata roy ने पार्टी को सचेत किया था कि ये पार्टी के लिए नुकसानदेह हो सकता है। इससे आप पार्टी के वफादार लोगों को साइड कर रहे हैं, जिससे लोग नाराज हो रहे हैं। चुनाव परिणामों के बाद तो tathagata roy का रुख अपनी ही पार्टी पर और सख्त हो गया। उन्होंने कहा कि इस चुनावों के बाद टीएमसी से आए लोग वापस जाएंगे और हो सकता है कि बीजेपी के अपने लोग भी बीजेपी का साथ छोड़ दें, लेकिन पार्टी ने उनकी बात नहीं मानी। tathagata roy ने चुनाव में मिली हार की जिम्मेदारी तय करने को भी कहा था। उन्होंने हार के लिए अध्यक्ष दिलीप घोष, पार्टी पर्यवेक्षक कैलाश विजयवर्गीय, शिव प्रकाश और अरविंद मेनन को जिम्मेदार बताया था। दरअसल tathagata roy ने एक यूजर के ट्वीट के जवाब में यह तस्वीर पोस्ट की है। अब रॉय की ये नाराजगी साफ जाहिर कर रही है कि वो पार्टी से काफी नाराज हैं, क्योंकि उन्होंने अपने पोस्ट के संबंध में कहा कि जमीनी स्तर के नेताओं को अतिरिक्त महत्व देने के लिए पार्टी के पुराने नेताओं को महत्व ना देना ठीक नहीं। अब देखना होगा कि उनका यह ट्वीट कितना बड़ा बवाल मचाता है और इस पर विजयवर्गीय की तरफ से क्या प्रतिक्रिया आती है। साथ ही इस मुद्दे पर विपक्ष भी चुटकी लेने से पीछे नहीं हटेगा। DB Live की रिपोर्ट।